हेलो फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर टॉपिक में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक्स है वो है Economic importance of fish. मतलब fish का हमारे ह्यूमन्स लाइफ में किस प्रकार से Importance role है, इसके बारे में हम आज इस लेक्चर के तहत जानेंगे। तो आइए यह टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो economic of important of fish को देखने के लिए हमने कुछ सिनेप्सिस अरेंजमेंट किए हैं, जिसमें जो fish होता है एक ह्यूमन फूड के रूप में किस प्रकार से अपनी भूमिका अदा करता है, साथ ही साथ एक बाई प्रोडक्ट के रूप में किस प्रकार से यह वर्क करता है। साथ ही साथ fish जो होता है, जो fish का मील होता है वो केटल के लिए मतलब उसके फीड के लिए हेल्प करता है, एक मैन्यूर के फॉर्म में पाया जाता है, फैंसी आर्टिकल्स के फॉर्म में पाया जाता है। साथ ही साथ जो fish होता है उससे ग्लू का फॉर्म किया जाता है और इजिन ग्लास का फॉर्म किया जाता है। साथ ही साथ जो fish फिन होते हैं वो कुछ प्रोडक्ट का फॉर्म करते हैं। साथ ही साथ जो कैटल फूड के रूप में fish किस प्रकार से यूज किया जाता है इसको देखेंगे। और जो fish का जो स्किन और जो उसका लेदर पार्ट होता है वो किस प्रकार से मतलब ह्यूमन लाइफ के लिए इंपॉर्टेंस होता है इसके बारे में देखेंगे। Fish जो होता है स्पोर्ट और जो रिक्रिएशन मतलब एक प्रकार से मनोरंजन में किस प्रकार से हेल्प करता है इसके बारे में देखेंगे। साथ ही साथ साइंटिफिक स्टडी के लिए भी fish importance होता है, ताकि जो साइंटिस्ट रहते हैं उसकी स्टडी में उनको हेल्प मिल सके। इंडस्ट्री में किस प्रकार से fish क्या होता है हेल्पफुल रहता है, इन सब टॉपिक्स के बारे में हम आज इस मतलब लेक्चर के तहत हम स्टडी करेंगे। साथ ही साथ जो fish होता है वह हमारे लिए कुछ हार्मफुल भी होते हैं, जैसे कि हमारे बॉडी को डिस्ट्रक्टिव कर देते हैं, मतलब काटने का कार्य कर देते हैं। साथ ही साथ कुछ इंजरीज पैदा कर देते हैं। और जो हम कुछ fish जो होते हैं वो पॉइजनस भी होते हैं, जो हमारे बॉडी में पॉइजन मतलब पॉइजन उत्पन्न करते हैं। तो इस प्रकार से जो fish होता है वह अपनी बॉडीज़ के आधार पर उसकी बॉडीज़ जो होती है fish की वह डिफरेंट डिफरेंट Economic importance हमारे ह्यूमन्स लाइफ में अदा करती है, यानी हमारे ह्यूमन्स लाइफ के लिए यह हेल्पफुल प्रोवाइड करती है। तो आइए देखते हैं हम सबसे पहले economic value of fish. Fish का इकोनॉमिक जो वैल्यू होता है वो हमारे ह्यूमन लाइफ में किस प्रकार से होता है। तो fish जो होता है एक प्रकार का वर्टिब्रेट जैसे कि मेन होता है, ठीक उसी प्रकार यह वर्टिब्रेट का एक ग्रुप होता है जो कि अपने लाइफ में बहुत सारे कंडीशंस को तय करती है, जिसमें जो fish होते हैं वह हमारे ह्यूमन लाइफ में क्या होते हैं, हंगर मतलब भूख को मिटाने के लिए भी कार्य करते हैं। साथ ही साथ जो कुपोषित या जो मेल न्यूट्रिशन मतलब एक प्रकार से जो पोषण की कमी हुई रहती है उसको कंप्लीट करने का भी कार्य करते हैं जो fish होते हैं। ये इसका मेन वैल्यू होता है कि यह एक Fish product जो होता है वह ह्यूमन लाइफ में फूड के रूप में कार्य करता है। साथ ही साथ जो फूड होता है वह एक प्रकार से फूड का रिच सोर्स होता है, बहुत ही सोर्स फूड का एक रिचेस्ट सोर्स होता है। साथ ही साथ यह किसी भी मेंस को या ह्यूमंस को क्या होते हैं, यह डिफ़िकल्टीज के समय फूड प्रोवाइड करते हैं, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं।
इसी कारण यह एक इम्पोर्टेंट आइटम के रूप में, जैसे फूड एक इम्पोर्टेंट आइटम के रूप में रोल प्ले करता है, जो कि सर्वल बाई प्रोडक्ट प्रोड्यूस करता है। एक प्रकार से बाई प्रोडक्ट जो हमारे ह्यूमंस लाइफ में यूज किए जाते हैं उसको मतलब फिश के थ्रू दिया जाता है। और क्या होता है, यह बहुत सारे Economic importance क्या होता है मेंस के लिए प्रोवाइड करता है। लेकिन कुछ फिश जो होते हैं वह मेंस के लिए हार्मफुल भी होते हैं। जैसे कि हमने अभी बात की थी कि यह पॉइजनस हो सकते हैं, तो पॉइजन क्रिएट करेंगे बॉडीज़ में ह्यूमंस के। साथ ही साथ कुछ फिश जो होते हैं डिस्ट्रक्टिव होते हैं, मतलब कुछ फिश का जो स्पाइन होता है उससे कट जाते हैं तो हमारा जो सेल्स होता है वो डैमेज हो जाता है, जिससे इंजरीज पैदा हो जाती है। तो इस प्रकार जो फिश होता है वह अपने अपने मतलब शेप, साइज और वेट के आधार पर डिफाइन किया गया है और उसकी जो इम्पोर्टेंस होती है वह हमारे ह्यूमंस लाइफ में डिफरेंट डिफरेंट थॉट्स के थ्रू होती है। तो सबसे पहले देखते हैं कि फिश एक ह्यूमन फूड के रूप में किस प्रकार से पाया जाता है। तो हम सभी जानते हैं कि फिश एक हम लोग जो ह्यूमंस रहते हैं वह फीड के रूप में लेते हैं, साथ ही साथ दूसरे एनिमल्स भी उसको फीड करते हैं। लेकिन हम यदि ह्यूमंस की बात की जाए तो इसका Economic importance यह होता है कि यह एक प्रकार से फूड के रूप में एक रिच सोर्स होता है जो फिश होता है। साथ ही साथ जो फिश होता है यह प्रोटीन का इम्पोर्टेंट सोर्स होता है, फैट का इम्पोर्टेंट सोर्स होता है, विटामिन का इम्पोर्टेंट सोर्स होता है, जिससे हमको विटामिन डी और विटामिन ए प्राप्त करते हैं। और यह एक इडिबल मतलब एक खाद्य पदार्थ के रूप में, चाहे वो फ्रेश वाटर फिश हो चाहे मराइन वाटर फिश हो, यह उसमें उपयोग किया जाता है। अगर फिश के देखें तो ये फिश जो होता है इसमें कुछ फ्लेशी मटेरियल्स जो होते हैं, मतलब जो मांसल पदार्थ होते हैं, जिसमें लगभग 13 से 20% प्रोटीन पाया जाता है, जिसमें इसकी जो ऊर्जा या जो ऊर्जा की जो कैलोरीज होती है वह 300 से 1600 कैलोरीज पर पाउंड की इसमें पाई जाती है, जो फिश की जो प्रोडक्ट होती है, जो फीड के रूप में हम लोग उपयोग करते हैं। तो ये हो गया फिश जो होता है ह्यूमन फूड्स के रूप में। ये उसका कुछ डायग्राम दिया गया है कि फिश का ह्यूमन किस प्रकार से फूड के रूप में मतलब उपयोग करते हैं, इसके बारे में दिया गया है। Then हम लोग देखते हैं फिश क्या होता है, फूड के साथ साथ एक बाई प्रोडक्ट के रूप में भी पाया जाता है, जिसमें बाई प्रोडक्ट में हम लेते हैं फिश ऑयल को। तो फिश ऑयल देखते हैं कि जो बाई प्रोडक्ट होता है वह इंडस्ट्रीज से बनाए जाते हैं या फिश से निकाले जाते हैं, जो कि एक प्रकार से विटामिन्स के रूप का को ह्यूमंस को प्रोवाइड करने में एक व्हीकल का कार्य करते हैं, एक साधन का कार्य करते हैं, जिसमें vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, साथ ही साथ कुछ इसेंशियल सोर्स जैसे फैटी एसिड और डिफरेंट टाइप्स के जो सेल्स पाए जाते हैं उसके मेम्ब्रेन से यह सभी निकाले जाते हैं।
यदि हम फिश ऑयल्स की बात करें तो फिश ऑयल्स जो होता है उसको दो कैटेगरीज में बांटा गया है, जिसमें फिश जो है लीवर ऑयल के फॉर्म में पाया जाता है, साथ ही साथ फिश का बॉडी ऑयल के फॉर्म में पाया जाता है। मतलब एक प्रकार से इसका लीवर भी काम करता है एक ऑयल प्रोवाइड करने में, साथ ही साथ होल बॉडी भी कार्य करता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि फिश ऑयल किस प्रकार से हमारे इंडस्ट्री में बनाए जाते हैं। तो इसका कुछ प्रोडक्ट्स यहाँ पे दिया गया है। एक जो होता है फिश ऑयल होता है, और साथ ही साथ कुछ दूसरे प्रकार के जो पीले कलर का जो ऑयल होता है वो डिफरेंट उसके लीवर से निकाले जाते हैं। तो जो फिश लीवर ऑयल होता है इसमें कुछ कंपोजिशन होते हैं केमिकल मटेरियल्स का, जिसमें फैट जो होता है लगभग 55 से 75% में प्रेजेंट होती है, प्रोटीन 5 to 10% होती है, वाटर 20 to 36% होती है, कोलेस्ट्रॉल जो होता है 0.46 to 1.32% होती है, विटामिन ए और डी मेन प्रोडक्ट के फॉर्म में पाए जाते हैं। साथ ही साथ इसमें आयोडीन जो होते हैं उसकी जो अमाउंट्स होती है वह 158.7, 166.6% में होती है। इस प्रकार हम देखते हैं कि इसकी जो डिफरेंट कंपोजिशन होती है उसके आधार पर इसमें जो विटामिन्स पाए जाते हैं, जैसे कि विटामिन ए हो गया, विटामिन डी हो गया, विटामिन ई हो गया, ये अपनी जो लीवर्स ऑयल होती हैं उसकी तुलना में यह इम्पोर्टेंट पार्ट्स या Importance role का प्ले करती हैं जो फिश लीवर ऑयल होती है वह। अब फिश लीवर ऑयल अगर देखा जाए तो शार्क और कोड जो फिश होते हैं, कोड लीवर ऑयल जो होते हैं, shark and cod liver oil, जिसके गेडस कैलेरियस का जो लीवर ऑयल होता है उसको हम लोग फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में निकालते हैं, है ना। तो इसमें क्या होता है, इसमें जो शार्क और जो रे फिश होते हैं उसमें जो लीवर पाया जाता है उसके फिश को हम लोग उसके फिश को छान करके, जो उसके लीवर होते हैं उसको छान करके उसके फ्लेवर को, मतलब यूरिया जो रहते हैं उसके अकाउंट जो यूरिया पाए जाते हैं उसको निकाल करके जो उसका जो कमर्शियल जो पर्पज़ के थ्रू जो ऑयल बनाया जाता है उसको हम लोग शार्क या कॉड फिश के लीवर ऑयल के रूप में देखते हैं, जो कि यह बहुत ही मात्रा में ऑयल प्रोवाइड करता है जो उसका लीवर होता है। यदि हम इसके लीवर ऑयल की बात की जाए तो इसको थ्री टाइप्स में उसकी मतलब एक्सट्रैक्शन मतलब प्राप्त करने के आधार पर तीन ग्रुप में बांटा गया है, जिसमें पहला जो होता है पेल कोड लीवर ऑयल, दूसरा होता है लाइट ब्राउन लीवर ऑयल, साथ ही साथ ब्राउन ऑयल। तो पहला हम लोग देखते हैं pale cod liver oil. Pale cod liver oil को फिश के लीवर से ऑब्टेन किया जाता है, प्राप्त किया जाता है, जो कि मतलब हमारे जीवन के लिए, हमारे जीवन जीने के लिए या जो ह्यूमन्स लाइफ के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। जिसमें जो फिश होते हैं इसको जो जिंदे फिश होते हैं, जो एलाइव फिश होता है, जो किनारे से पाए जाते हैं उससे इसको निकाला जाता है। साथ ही साथ जो फिश के जो लीवर्स रहते हैं उसको स्टीमिंग प्रोसेस के द्वारा जो उसके वेसल्स होते हैं, लगभग जो उसके वेसल्स होते हैं ना, उनको ना स्टीमिंग मतलब वाष्पित करके, मतलब उसको वाष्प में गर्म करके उसके द्वारा उसको हीट किया जाता है। Then उसके जो लीवर्स होते हैं उसको स्क्रीफाइड मतलब सेपरेट किया जाता है, जिससे हमें एक लीवर ऑयल्स का जो प्रोडक्ट होता है वो प्राप्त होता है, जो कि पीले कलर का होता है। अब देखते हैं कि हीटिंग के दौरान क्या होता है। इसका जो मेम्ब्रेन्स होता है, जो फिश का सेल मेम्ब्रेन्स होता है लीवर सेल का, वह ब्रस्ट हो जाता है, टूट जाता है और वह हमें जो ऑयल होता है वो कलेक्टेड हो जाता है। तो इस प्रकार जो पेल कोड लीवर ऑयल होता है उसको हम लोग फिश के बॉडी से कलेक्ट कर सकते हैं। Then जो लाइट ब्राउन लीवर ऑयल होता है, इसको प्राप्त करने के लिए फिश का जो लेक कोड लीवर ऑयल था उसी के समान ही होता है और यह फार्मेसी में मेडिकल पर्पस के लिए उपयोग होता है। ये होता है लाइट ब्राउन लीवर ऑयल। और जो ब्राउन लीवर ऑयल होता है ये मतलब फार्मेसी में यूजुअली यूज नहीं होता, क्योंकि यह क्या होता है कि यह जो फिश के जो लीवर होते हैं उससे मतलब निकाले जाते हैं, जो कि एक प्रकार से जो फिश होते हैं, जो एकदम मतलब थके हुए फिश होते हैं, जो स्टेल फिश होते हैं, उसके लीवर से इसको एक्सक्रेट किया जाता है, मतलब बाहर निकाला जाता है। साथ ही साथ इसका यूज क्या होता है, ब्राउन लीवर का ऑयल का जो यूज होता है वो किसी भी पर्पस के लिए, अन्य पर्पस के लिए किया जाता है, जिसमें vitamin A, D, E and other important जो कंपोनेंट होते हैं वह फिश ऑयल जो रहते हैं, जो फिश के लीवर ऑयल जिसमें कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है, साथ ही साथ कुछ मात्रा में प्रोटीन्स और कुछ मात्रा में अन्य प्रोडक्ट जो पाए जाते हैं उनको इकट्ठा करके कलेक्ट करके उसका क्या वो डिफरेंट टाइप्स के जो प्रोडक्ट्स का फॉर्म किया जाता है, जैसे कि सॉप हो गया, स्टील हो गया, लेदर हो गया, ये डिफरेंट डिफरेंट जो लीवर ऑयल से प्रोडक्ट बनाए जाते हैं ये सब डिफरेंट टाइप के फिश से निकाले जाते हैं, जो कि डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्रीज में वर्क करते हैं। ये हो गया जो लीवर्स ऑयल के बारे में। अब देखते हैं फिश मील। मील मतलब एक प्रकार से मील के रूप में किस प्रकार से फिश जो होता है वह केटल के लिए फूड के रूप में कार्य करता है। तो जो केटल होते हैं, जो पशु आहार होते हैं, उसमें कुछ फिश के जो प्रोडक्ट, फिश से जो प्रोडक्ट बनाए जाते हैं पशु आहार के रूप में भी मतलब इम्पोर्टेंस होते हैं, जिसमें जो फिश से जो ऑयल निकाले रहते हैं उसमें जो वेस्ट प्रोडक्ट बचता है, जो फिश के जो वेस्ट प्रोडक्ट रहते हैं उसको मिल के रूप में या एक प्रकार से कैटल मिल के रूप में उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ ये जो होते हैं जो इस प्रकार का जो मील्स प्रिपेयर किया जाता है वो स्मॉल और लार्ज साइज दोनों साइज के फिशेज जो रहते हैं उनके लिए यह नॉन एडिबल फिश के मतलब जो खाद्य पदार्थ के रूप में उपयोग नहीं होते उनसे बनाए जाते हैं, जो केटल के लिए मील बनाए जाते हैं। तो इस प्रकार डिफरेंट टाइप्स के हमें डायग्राम में दिख रहा है कि फिश का मील जो होता है इस प्रकार से तैयार किया जाता है। जिसमें केमिकल कंपोजिशन की अगर बात की जाए तो इसमें 60 to 70% proteins form होता है। फैट का जो परसेंटेज होता है 2 to 15% होता है। मिनरल्स पाए जाते हैं 10 to 20% में, और कैल्शियम 5 to 1% में पाया जाता है, और फास्फोरस जो होता है 3 to 1% में पाया जाता है। आयरन ट्रेस अमाउंट बहुत ही कम अमाउंट में पाया जाता है। आयोडीन वेरियल अमाउंट में पाया जाता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो केमिकल कंपोजिशंस में प्रोटीन्स पाया जा रहा है, फैट्स पाया जा रहा है, मिनरल्स पाया जा रहे हैं, वाटर्स पाया जा रहा है। साथ ही साथ कुछ विटामिन भी पाए जाते हैं ताकि यह केटल्स को भी कुछ प्रकार से विटामिन प्रोड्यूस हो फिश के जो मील्स बनाए जाते हैं उससे। तो इसमें विटामिन ए, डी और के पाया जाता है, जो कि वाटर सोल्यूबल विटामिन भी यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, जिसमें B12 और B1 पाया जाता है। अब देखते हैं कि जो मैन्यूर बनाया जाता है वह एक प्रकार से मैन्यूर कहने का अर्थ खाद होता है, जिससे मतलब फिश से किस प्रकार से खाद का निर्माण किया जाता है, जो कि वेरी हेल्पफुल होता है। साथ ही साथ फिश क्या होता है, इसमें जो फीड मैन्यूर का जो प्रिपेयर किया जाता है, इसका जो प्रिपरेशन किया जाता है वो इंडस्ट्री में जो ड्राई फिश रहते हैं, साथ ही साथ जो प्यूरिड फिश रहते हैं, जो सड़े हुए फिश रहते हैं, उनसे डिफरेंट टाइप्स के जो फिश पाए जाते हैं उनसे यह प्रोडक्ट बनाया जाता है। जिसमें जो मैन्यूर जो प्रिपेयर किया जाता है वो ड्राई फिश को मिक्स करके बनाया जाता है। साथ ही साथ इसका यह रिजल्ट निकलता है कि इसमें लगभग 5 to 7% में नाइट्रोजन पाया जाता है, फास्फेट पाया जाता है, और यह मैन्यूरिंग प्लांट के लिए बहुत ही आइडियल होता है। तो इस प्रकार जो फिश होते हैं वो मैन्यूर में भी हेल्प करते हैं। साथ ही साथ कुछ प्रॉन मैन्यूर मतलब जो प्रॉन से जो खाद बनाए जाते हैं उसका जो प्रिपरेशन होता है वो सेम मैन्यूर की तरह ही होता है। जिस प्रकार से प्रॉन को क्या होता है बाहर निकाला जाता है, चाहे उसके टेल हो, चाहे हेड हो, चाहे उसके एंडोस्केलेटन हो, उसको बाहर निकाला जाता है। Then इसमें 5 to 6% में नाइट्रोजन, 3 to 4% में फास्फोरस और स्मॉल अमाउंट में लाइम्स का यूज किया जाता है, चूने का यूज किया जाता है। और इस प्रकार से जो प्रॉन मैन्यूर होता है उसको इंडस्ट्री में प्रिपेयर किया जाता है। और यदि फिश गौना की बात की जाए तो इसमें ऑयल को निकालने के पश्चात जो फिश होते हैं उसके ऑयल्स को निकालने के पश्चात जो उसका मटेरियल्स बचता है उसको उससे क्या होता है, यह प्रिपेयर किए जाते हैं जो फिश गौना होते हैं। और इसका में क्या होता है, इसमें लगभग 7 to 10% में नाइट्रोजन होता है, फास्फेट होता है, साथ ही साथ कुछ बहुत अमाउंट्स में न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि प्लांट्स के लिए वेरी यूजफुल होते हैं। तो इस प्रकार यह क्या होता है, खाद जो होता है वो प्लांट्स में यूज होता है जो कि प्लांट्स के ग्रोथ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंस होता है और यह हमारे ह्यूमन्स लाइफ में भी एक मैन्यूर के रूप में फॉर्म होता है। ये होता है फिश मैन्यूर। अब देखते हैं फैंसी आर्टिकल्स। फैंसी आर्टिकल्स मतलब जो सजावट के रूप में जो फिश पाए जाते हैं, जो फैंसी चाहे ज्वेलरी हो चाहे कोई भी सजावट के रूप में जो फिश के जो डिफरेंट जो प्रोडक्ट होते हैं उनका यूज किया जाता है। जैसे कि इसमें दिया गया है कि जो गार्पिक फिश होता है उसका जो स्केल होता है वह ज्वेलरी के लिए, साथ ही साथ जो नोवेल टाइज होता है उसके लिए मतलब यूज किया जाता है, जो कि बहुत ही कम कॉस्ट का होता है, मतलब सस्ता होता है। जो कि उसके स्केल से क्या होता है, उसके जो पिगमेंट्स पाए जाते हैं ना, जो फिश के बॉडी में जो उसको सिक्योर करके रहते हैं उससे निकाला जाता है, जो फैंसी आर्टिकल्स में वेरी हेल्पफुल होता है। साथ ही साथ यह कुछ पियर लाइक मतलब मोती के समान जो दाने होते हैं उससे निकाला जाता है और कुछ जो होते हैं उनके बॉडीज़ के जो स्केल्स पाए जाते हैं उनको आर्टिफिशियली रूप से मतलब ज्वेलरी का फॉर्म किया जाता है ताकि वह एक आर्टिकल्स के रूप में फॉर्म हो। और स्पेशली यह यूरोप और फ्रांस में निकाला जाता है और इस प्रकार का जो प्रोडक्ट बनाया जाता है फैंसी आर्टिकल्स के फॉर्म में फिश के बॉडी का। अब देखते हैं फिश का बॉडी क्या होता है, ग्लू के रूप में पाया जाता है। ग्लू के रूप में इंपॉर्टेंस होता है क्योंकि फिश के बॉडी से कुछ जेली लाइक प्रोडक्ट जैसे ग्लू ही निकाला जाते हैं जो उससे बनाए जाते हैं। इसका जो प्रिपरेशन किया जाता है वो प्रोसेसिंग के दौरान क्या होता है कि इसके जो वेस्ट प्रोडक्ट रहते हैं फिश के डिफरेंट जो वेस्ट प्रोडक्ट पाए जाते हैं उनसे इसका स्टाइकी जो मटेरियल रहते हैं उसको प्रिपेयर किया जाता है। साथ ही साथ इसको धो करके उसके जो एसिटिक एसिड से उसको स्टीम करके मतलब वाष्पित करके उसको फिर कुक किया जाता है। Then उसके बाद उसको बनाया जाता है जो ग्लू रहते हैं उसको। यह एक लिक्विड मटेरियल होता है जो कि फिश ग्लू होता है, उससे यह सेपरेट किया जाता है। साथ ही साथ यह इसका जो यूज होता है वो पेपर में यूज किया जाता है, फ्लाइस में यूज किया जाता है और फाइल्स में यूज किया जाता है, वुड्स जब बनाते हैं उसमें यूज किया जाता है, लेदर उसमें यूज किया जाता है, ग्लास बनाने में यूज किया जाता है। और ग्लू क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप से अपनी अपनी इंपॉर्टेंस के आधार पर यह डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट का फॉर्म किया जाता है और ग्लूस तैयार किए जाते हैं ताकि जो हमारे ह्यूमन्स लाइफ में ग्लू का जो इम्पोर्टेंस है, जो सिग्निफिकेंस है, वह कंप्लीट हो सके। इस प्रकार से फिश ग्लू फॉर्म पाया जाता है। Then देखते हैं आइजिन ग्लास। आइजिन ग्लास के एक प्रकार का ऐसा प्रोडक्ट होता है जो कि अपारदर्शी होता है या अर्धपारदर्शी होता है, सेमी परमिएबल होता है, जो कि मतलब एक प्रकार से जेली प्रोडक्ट होता है जिसको हम लोग अभ्रक बोलते हैं, है ना। यह उसके फिश के जो रहते हैं उसकी बॉडी के जो एयर ब्लेडर, जो स्विम ब्लेडर पाए जाते हैं उससे ऑब्टेन किए जाते हैं, जिसमें कुछ फिश आते हैं जैसे कि स्ट्रगन हो गया, कार्प हो गया, पर्चिस हो गया, सालमन हो गया, कैट फिश हो गया। ये सब फिश जो होते हैं उसके एयर ब्लेडर को निकाल करके आइजिन ग्लास का निर्माण किया जाता है। आइजिन ग्लास एक शाइनिंग प्रोडक्ट होता है। कुछ इस प्रकार से डायग्राम में आपको दिख रहा होगा जो कि स्केल टाइप से दिख रहा है, जो कि आइजिन ग्लास होता है, जिसमें इसका यूज जो होता है जो वाइन ग्लास, जो शराब के ग्लास होते हैं उनको क्लीन करने में, साथ ही साथ जो बियर ग्लास होते हैं उसको क्लीन करने में, और जो इडिबल जो मतलब जो जेलिस टाइप से जो प्रोडक्ट होते हैं वह इडिबल्स मतलब खाद्य प्रोडक्ट के रूप में भी बनाए जाने में हेल्प करता है। इस प्रकार से डिफरेंट डिफरेंट जो एडहेसिव मटेरियल रहते हैं उसके प्रिपरेशन में यह हेल्प करता है। तो इस प्रकार आइजिन ग्लास जो होता है एक प्रकार से जो फिश से निकाले जाते हैं और हमारे लिए इम्पोर्टेंस होता है। फिश का फिन भी एक प्रकार से डिफरेंट टाइप्स के जो प्रोडक्ट्स होते हैं, जो डिफरेंट टाइप के जो व्हीकल होते हैं उसके निर्माण में भी फिन्स का यूज होता है। कैटल फूड के बारे में हमने पहले से देखा कि जो मीट होते हैं फिश का वह किस प्रकार से आर्टिफिशियली बनाए जाते हैं, जो कि पिग के, कैटल के साथ ही साथ जो पोल्ट्री फार्म में जो हैंस या कॉक्स पाए जाते हैं उनके जो कैटल्स जो होते हैं वो फीड के रूप में उपयोग होते हैं। जो फिश होता है उसका फिश जो होता है वह कैटल के मतलब फिश फीड के रूप में उपयोग होते हैं, जिसमें डिफरेंट टाइप्स के फीड्स का निर्माण किया जाता है किसी भी फिश के बॉडी से। अब देखते हैं फिश का स्किन और लेदर। जो फिश होते हैं वह फूड प्रोडक्ट के साथ साथ कुछ लेदर का भी फॉर्म करते हैं। उसका जो बॉडी होता है फिश का वह लेदर के रूप में भी उपयोग इम्पोर्टेंस होता है ह्यूमन लाइफ के लिए। तो इसका जो फिश होता है जिसमें शार्क और जो रे फिश होते हैं वह उसका जो मटेरियल होता है वह स्मूथ और पॉलिशिंग होता है, है ना। जिसमें इसका जो कमर्शियल इम्पोर्टेंस होता है वह जो हैंड्स बैग हो गया, जो शूज़ हो गया, जो जूते हो गए, ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो लेदर बनाने में फिश के बॉडी का यूज किया जाता है। यह हमारे लिए एक Economic importance होता है। एग्जाम्पल के लिए हम लोग जापान में देखें तो इसमें जो ये फिश का जो पफर फिश जो रहते हैं उसके जो स्किन रहते हैं उससे लेदर का यूज किया जाता है। साथ ही साथ जो फिश के जो कुछ फिश होते हैं उससे डिफरेंट टाइप के हेलमेट्स बनाए जाते हैं और बैग्स बनाए जाते हैं और डिफरेंट टाइप के लेदर का फॉर्म किया जाता है फिश के स्किन से। तो यह एक प्रकार से ह्यूमंस लाइफ के लिए इम्पोर्टेंस होता है जो फिश होते हैं। इस प्रकार यहाँ पे हमको दिख रहा है डायग्राम में फिश लेदर जो होते हैं उससे शूज़ बनाए गए हैं और लेदर्स बनाया गया है। अब फिश जो होता है वह इम्पोर्टेंस होता है स्पोर्ट में, साथ ही साथ रिक्रिएशन में। स्पोर्ट मतलब खेल कूद में, मतलब खेलने में भी वह हमको मनोरंजन प्रोवाइड करता है। जिसको हम देखते हैं कि अब यदि कोई फिशरमैन फिशिंग करता है तो उसको मज़ा आता है, साथ ही साथ तो इसको एक प्रकार से स्पोर्ट का फॉर्म हो जाता है। तो इस प्रकार से जो फिश होता है वह फूड के सोर्स के साथ साथ जो फिशरमैन रहते हैं उसके लिए एक प्रकार से स्पोर्ट का फॉर्म करता है, साथ ही साथ कुछ रिक्रिएशन भी हेल्प करता है। तो इस प्रकार इसमें दिख रहा है डायग्राम में। Then हम लोग साइंटिफिक स्टडी की बात करें तो फिश क्या होता है, साइंटिफिक स्टडी में भी हेल्प होता है, मतलब हेल्पफुल होता है, क्योंकि फिश जो होता है हमको उसके बॉडी या उसकी जो एनाटॉमिकल और फिजियोलॉजिकल जो उसकी स्ट्रक्चर है उसके बारे में हमको नॉलेज रखने के लिए जो साइंटिस्ट रहते हैं वह कुछ फिश को साइंटिफिक स्टडी के रूप में भी लेते हैं ताकि उसका जो एक्सपेरिमेंट है वह कंप्लीट हो सके। और इस प्रकार इसको जो फार्मास्यूटिकल्स जो कंपनी होती है जिसमें pharmacology, genetics, embryology, animal behaviour इसके बारे में जानने के लिए जो साइंटिस्ट होते हैं वह अपने अपने तरीके से मतलब स्टडी करते हैं किसी भी फिश के बॉडी से। तो ये डिफरेंट डिफरेंट फिशेस में पाया जाता है जो कि स्टडी में हेल्प करता है। Then हम लोग देखते हैं इंडस्ट्री में। इंडस्ट्री मतलब जो फिश होता है वह इंडस्ट्रियल हेल्पफुल भी होता है, जिसमें इंडस्ट्री से डिफरेंट टाइप्स के प्रोडक्ट बनाए जाते हैं जो फिश की बॉडी से, जैसे कि जो फूड का सोर्स भी बनाए जाते हैं। साथ ही साथ जो पीपुल्स होते हैं जो डिपेंड होते हैं किसी भी फिशरीज पर, मतलब फिश को पकड़ने में, उनके लिए एक प्रकार से डिफरेंट टाइप्स के प्रोडक्ट बनाए जाते हैं जो कि मार्केट में उपलब्ध होते हैं। और यह डिफरेंट टाइप्स के इंडस्ट्री में प्रिपरेशन करके बनाया जाता है, जिसमें पहले फिश को प्रिजर्व किया जाता है, then उसके डिफरेंट बॉडीज़ को काट करके वह डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट का फॉर्म करते हैं। और इस प्रकार यह इंडस्ट्रियल यूज़ में फिश जो होता है वह अपना Importance role प्ले करता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि जो फिश होता है वह डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स में अपनी अपनी रोल के आधार पर उसका जो बॉडी होता है वह इम्पोर्टेंस होता है हमारे ह्यूमन्स लाइफ के लिए, चाहे वह मैन्यूर के फॉर्म में हो, चाहे वह ज्वेलरी के फॉर्म में हो, चाहे वह इंडस्ट्रियल फॉर्म में हो, या किसी मिल्स फॉर्म में हो, या स्पोर्ट या रिक्रिएशन फॉर्म में हो। तो फिश डिफरेंट डिफरेंट वे से, डिफरेंट डिफरेंट टाइप से अपनी अपनी इंपॉर्टेंस के आधार पर वह हमारे ह्यूमन्स लाइफ के लिए इम्पोर्टेंस होता है और Importance role प्ले करता है। तो इस प्रकार तो हमने देख लिया कि फिश हमारे लिए किस प्रकार से इम्पोर्टेंस है, लेकिन हम अब जो देखने वाले हैं कि फिश हमारे लिए कुछ घातक भी होते हैं, हार्मफुल भी होते हैं। जिसमें हार्मफुल क्या होता है कि जो फिश होता है कभी कभी फिशरमैन को काट देता है या पीपल्स को जो रहते हैं उनको काट देता है, तो हमारा जो बॉडी होता है वह डिस्ट्रक्शन हो जाता है, टूट जाता है, अपघटित हो जाता है। तो इससे जो क्रैब फिश होते हैं, है ना, उनको काटने का कार्य करता है। साथ ही साथ जो लोबस्टर्स होते हैं, जो डिफरेंट टाइप्स के जो इनवर्टिब्रेट्स होते हैं जो पानी के अंदर पाए जाते हैं, उनको वह काट करके मार डालता है, उनके बॉडीज़ को डिस्ट्रक्ट कर देता है। तो यह जो फिश होता है एक प्रकार से हार्मफुल होता है किसी भी एनिमल्स के लिए। साथ ही साथ इंजरीज उत्पन्न करता है जो फिश होता है। यदि फिश जो होता है काट देता है तो वह मोर अमाउंट्स में क्या होता है, इंजरीज होता है। और साथ ही साथ जो फिशरमैन होते हैं, जैसे कि बड़े कोई, जैसे कि शार्क की बात की जाए तो एक बिग फिश होता है जो कि फिशरमैन के लिए बहुत ही घातक होता है, वह उस पर अटैक करके उसको मार भी डालता है। तो इस प्रकार जो करंट फिश होता है जिससे करंट उत्पन्न होता है वो भी हमारे लिए मतलब हार्मफुल होता है। तो इस प्रकार जो होता है फिश होता है वह इंजरीज भी उत्पन्न करता है। पॉइजनस, कुछ फिश क्या होते हैं जिसमें पॉइजन पाया जाता है, जैसे कि ट्रैगन हो गया, माइलोबेस्टिस हो गया, ये जो होते हैं कुछ पॉइजन को बॉडीज में ट्रांसफ़र करते हैं ह्यूमंस के, जिससे ह्यूमंस का बॉडी जब यह ट्रांसफ़र हो जाता है इसके ह्यूमंस के बॉडी में, तो उसमें कुछ पेन होने लगते हैं और पॉइजन क्या होती है उसमें दिखने लगते हैं ह्यूमंस के बॉडी में। और इसी पॉइजन्स के कारण ह्यूमंस का बॉडी क्या होता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है, साथ साथ स्वेलिंग उत्पन्न होती है। तो इस प्रकार जो फिश होता है ह्यूमंस के लिए Economic importance तो role प्ले कर रहा है, साथ ही साथ कुछ हार्मफुल इफेक्ट भी डाल रहा है। तो हमने देखा कि जो फिश होता है वह हमारे ह्यूमंस लाइफ में फीडिंग बिहेवियर के लिए, स्पोर्ट बिहेवियर के लिए, रिक्रिएशनल बिहेवियर के लिए, डिफरेंट टाइप्स के प्रोडक्ट्स फॉर्म के लिए किस प्रकार से इम्पोर्टेंस होता है, इसके बारे में हमने आज इस लेक्चर्स के थ्रू जाना। तो इतना में हमारा जो लेक्चर था वो कंप्लीट होता है। तो यह वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।